जारकन चुनाव में हम मैक्सिमम जो है कुछ जो हमारे सही रास्ते के जो पार्टी है हमारे विचार से जिनका मिलता है वो लोग के साथ कोशिस करूंगा ताल मिलने करने का और नहीं तो मैं अकेले सारे जारकन में एकासिस स्टूं परचनाव लडने का कोशिस कर रहा हूं और मैं उमीद करता हूं कि जन जन तक हम लोग जाएंगे जैसे हमारे भानुपरताब जीने बोले कि मने इभीम में गड़बरी है हमको भी यह लगता है लग इसलिए मैं भी सरकार से आगरह करूंगा बानुपरदाप तो है कहीं कुछ हमको भी अभास लगा है ऐसे इस पर अगर जैसे बाइलेट पर अगर चुनाव लड़ा जाए तो अच्छा होगा इसका भी मैं जब एभीम का मैं भी बिरोद करूंगा जब गड़बरी हो रहे तो भाई जब सच्चाई बात है कि आपका जदी आपके पास जन समर्थन है तो आप बाइलेट पर क्यों नहीं चुनाव लड़ते हैं और ये इभीम मैं गरवरी है ये जैसे जैसे बात बोले मैं भी कुछ देखा कि कुछ गरवरी तो है और ये सीटें इसी तरह इसी दम पर अपना दावा भी ठोकती है ठीक है अगर ये है हम लोग बा के साथ हम लोग एकासी सिट पर मिल कर लड़ेंगे और जो भी गरवरियां है उसको हम लोग दूर करने का कुछिस करेंगे जार्खन में जो भी समस्या हैं आज उन्हें साल बितने के बाद भी जो जार्खन का जो सही रूप में जो जिस आसा से जार्खन को बनाया गया था वह जार्खन का रूप नहीं रहा इसलिए हम लोग को चाहिए कि हम लोग जार्खन को मिल करके अच्छा से इसको समारे और जार्खन में अकुत संपत्य है वेरुजगारी बहुत बढ़ते जा रहा है आप देखी रहे हैं यहां तो सबसे बड़ा तो जमीन का जो आज तक ज ज़गोटाला है यह तो जार्खन में सबसे बढ़के है और सबसे जादे लोगों को लडाने का काम बड़े-बड़े बिल्डर लोग आते हैं बड़े-बड़े पुझी-पति लोग आते हैं आख बेरुजगारी का दूर करेंगे यहां के जार्खनियों को लडाने का अंदुलनकारियों का जो है, अंदुलनकारी का जो सपना था, वह होना चाहिए, अभी अंदुलनकारियों का भी बहुत जो सही अंदुलनकारी है, उसको कोई सम्मान नहीं मिल रहा है, यह भी मिलना चाहिए, इसका भी हम लोग सर्कार से, इसका भी मनें ही करेंगे, प्रदर् पहले की सरकारें थी कि भाई वहां हमको क्यों नहीं बोट मिला ये बीचार होता था अभी तो मने अपनों तो मने नहीं टेख रहे हैं पार्टियां जो है पार्टी जिदने पार्टियां है बंगसबाद पर चल रहे हैं